है खेलो दोस्तों स्वागत है आपका पील सी कोईट्ड पर आज किεις वीडियो में हम देखेंगे कैलेंडर जोन कंपेर के बारे में जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, time compare instruction के बारे में, आज की इस वीडियो में हम एक zone बनाएंगे, और उस zone के अंदर एक lower limit और एक upper limit डालेंगे, उसके according हम किसी machine light या motor को control करेंगे, ठीक है, calendar zone compare के लिए जो instruction होता है, वो tzcp होता है, इसमें एक source 1 होता है, जिसमे time की हमें lower limit डालना होती है, और source 2 के अंदर time की upper limit डालना होती है, उसके बाद जो main source होता है, उसमें हम जो actual time होता है, जो current time होता है, calendar का, उसे डालना पड़ता है, उसके बाद जो destination होता है, उसके अंदर result आता है, जिसे हम output यूज करते हैं, या तो memory bit यूज कर रहे हैं, या तो चलिए चलते हैं प्रोग्रामिंग की तरह पूर देखते हैं इस तरह से काम करते हैं देखिए सबसे पहले यहां पर एक आज के इस वीडियो में हम टीजेट सीपी के बारे में देखने वाले मतलब टाइम जोन कंपेर तो इस इंस्ट्रक्शन को डिलीट करेंगे इसके बाद हमें लिखना है टी जेड सीपी टाइम जोन कंपेर अब देखो इसमें एक सोर्सर्स वनके अंदर हमें लोवर लिमेट डालनिहींये टाइम की लोवर लिमेट ठिक है मतलब यहां पर automatically on करना है तो सुभे 9 बजे का मतलब होता है lower limit ठीक है तो यहाँ पर देखिए lower limit LB LB का मतलब होता है lower bound ठीक है hours के लिए मैंने D20 use किया हुआ है ठीक है तो हम D20 यहाँ पर एक data register use करेंगे तो D20 के बाद D21 और 22 automatically यह 3 continuous data register को reserve कर लेता है ठीक है अब इसके बाद देखिए हमें upper limit डालनी ठीक है तो यहाँ पर मैंने upper bound में देखिए D24 use किया हुआ है तो D24 25 और 26 यह तीनों ही यहाँ पर reserve हो जाएंगे ठीक है तो हमें यहाँ पर लिखना है D24 ठीक है अब देखिए इसके बाद है main source तो main source के अंदर देखिए D24 15 और 16 यह तीन डाटा रेजिस्टर है जिनके अंदर hours minute और second ITC मतलब real time calendar का डाटा यहाँ पर आ रहा है ठीक है तो हमें यहाँ पर लिखना है D24 ठीक है तो मैं जैसे यहाँ पर Y0 लिखता हूं आटोमेटिकली यह तीन आउटपुट को इसके आने वाले अगले दो आउटपुट को रिजर्व कर लेता है ठीक है यह यहाँ पर भी लिखा हुआ है ठीक है अब इस प्रोग्राम को एक बार हम चेक करते हैं उसके बाद टाइम के अको करेंगे ठीक है अब देखिए जो रियल टाइम क्लोग है इसका टाइम यहाँ पर इन डाटा रिजिस्टर के अंदर स्टोर हुआ है ठीक है अब हमें लोवर लिमिट और अपर लिमिट को डिफैन करना है उसके बाद हम चेक करेंगे कि रियल टाइम जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे लोवर लिमिट और अपर लिमिट के अकोडिंग यह इंस्ट्रक्शन सही काम करता या नहीं हमें लोवर लिमिट डालना है तो मैं यहाँ पर लोवर लिमिट देखिए एक बार इसकी वैल्यू को चेंज करता हूं ठीक है आवर्स में लिख देता हूं नो इसके पाद मिनिट में हम जीरो लिख देंगे हैं अब लब यह नो बजे का टायम है नो जीरो जीरो ठीक देखिए अपर लिमिट में जो है यहाँ पर में 17 दस डाल देता हूं मतलब पांच बच के दस मिनिट ठीक है तो देखिए 17 डाला में डी 24 में और डी 25 के अंदर में 10 डाल अब देखिए जब वाइटू ओन था अब वाइवन ओन है वाइवन ओन इसलिए है क्योंकि यह जो टाइम है इस जोन के अंदर है ठीक है यह लोवर लिमिट है और यह अपर लिमिट ठीक है तो इस लोवर लिमिट और इस अपर लिमिट के अंदर जो भी वेल्यू रहती है जब real time clock lower limit और upper limit के अंदर रहती है तो यह वाइवन को ओन करता है ठीक है जब actual value होती ही जो real time clock होती ही वह lower limit से भी कम होती है तो फिर वह y0 को ओन करता है अभी देखिए जो रियल टाइम जो हमने सेट किया वाई अपर लिमिट के लिए वो 1710 यह लेकिन जो एक्ट्वल टाइम वो 1714 यहां पर देखिए 1714 ठीक है तो यह टाइम एक्ट्वल वेल्यू से भी ज्यादा है उस वज़े से इसने वाई 2 को ओन किया वाई जब यह टाइम लिमिट के अंदर मैं यहां पर 30 डाल देता हूं अब देखिए यह वेल्यू उसके अंदर आ गई है ठीक है तो इसने वाई 1 को ओन कर दिया है और यदि मैं इसकी वेल्यू को चेंज करता हूं यहां पर देखिए यह आवर्स जो मैंने 9 डाला हुआ है इसको मैं डाल देता हूं 1720 यहा लिमिट से भी कम हो जाएगी ठीक है क्योंकि जो रियल टाइम क्यलेंडर है में अभी 17-15 हो रहे हैं ठीक है और यदि में सेट वेल्यू जो लोवर वेल्यू उसको मैं 17-20 डालता हूं देखिंग जैसे इंटर करता हूं में यजिरो ओन जाता है ठीक है अब जो हमारा जो टाइम का जोन बना हुआ है वो 17-20 से लेकर 17-30 तक है मतलब 5-20 से 5-30 के बीच में यदि हमें किसी आउटपुट को ओन कराना है तो हम Y1 के थूर किसी रिले को या किसी कॉन्टेक्टर को ओन करा सकते हैं ठीक है न अब यदि हमें उस शिफ्ट से पहले कुछ ओन कराना है तो हमें Y0 के थूर करवा लेंगे और यदि शिफ्ट के end मतलब shift खतम होने के बाद हमें यदि कुछ on करवाना है तो हम y2 के थूँ कुछ on off करवा सकते हैं ठीक है ना तो इस तरह से calendar zone compare instruction के थूँ हम एक zone बना सकते हैं एक time की limit डाल सकते हैं यदि हमें 2 बजे से लेकर 4 बजे मतलब total 2 गंटे के लिए किसी machine, motor, AC, cooling fan जिसे भी हमें on करवाना हो उसे हम time के according on off करवा सकते हैं उसके लिए सिर्फ हमें एक lower bond मतलब एक lower limit डालना पड़ेगी और एक upper limit डालना पड़ेगी ठीक है जब हम lower limit डाल देंगे और एक upper limit डाल देंगे तो lower और upper के बीच में जोन बन जाता है ठीक है फिर उस zone के according हमें उस zone के अंदर on करवाना है या zone के बाहर on-off करवाना है ठीक है तो हम यहां से y0, y1 और y2 के थूख सिलेक्ट कर सकते हैं और यदि इस वीडियो से related कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंड करना मैं आपका डाउट क्लियर करने की पोशिश करूँगा बुड़े पसंदा है तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ इसाथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो को पुरा जेखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन जैवारत मिलते हैं नेक्स टूडियो में